हेलो प्यारे बच्चों, आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। देखिए बच्चे, मैं अभी फिलहाल जो है आपको trigonometry के क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रहा हूँ, proof proof बेस्ड क्वेश्चंस जो एग्जाम में ऑलरेडी आए हुए हैं और आई होप कि ये इस बार भी देखने को आपको मिल सकते हैं। ओके, तो बस इन टाइप के क्वेश्चन अगर बेटा आपने कर लिए तो गारंटीड है आपका कोई भी क्वेश्चन जो है प्रूफ बेस्ड क्वेश्चन आए वो आप जो है डेफिनेटली सॉल्व आउट कर लोगे। ओके, और इवन बच्चे मैंने यहाँ पर ना आपको वैसे क्वेश्चन भी प्रोवाइड कर दिए हैं जिसमें आपको एंगल्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है या कुछ आपके वैसे क्वेश्चंस आपके होंगे ना, प्रूफ बेस्ड के अलावा जो क्वेश्चंस होंगे। ओके, जो यहाँ से बन सकते हैं। ओके, और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो मुझे आप comment करके जरूर बता सकते हैं क्लास, ठीक है बच्चे। और जल्द ही मैं आपके लिए बड़ा चैप्टर सेवन के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा जो previous ईयर आए हुए हैं और जो आने के चांसेस हैं, ठीक है। तो आप जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ और करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए बेटा। मेनली चीज़ें है ना, आपको क्वेश्चंस कहीं से भी कीजिए लेकिन प्रैक्टिस अच्छे से कीजिए। ओके ओके बच्चे, तो बच्चे बात करते हैं इस क्वेश्चन में, यहाँ पर इस वीडियो में बात करते हैं एक प्रूफ बेस्ड क्वेश्चन आपका है जिसमें मेंशन है ए कोस थीटा प्लस में b sine theta equals to हमें एम गिवन है and a sine theta minus b cos theta हमें एन गिवन है। आपको प्रूफ करना है a square plus b square जो हमारा है वो m square plus n square के इक्वल है। तो एक काम करो ना बेटा, आपको जब एम और एन की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है तो राइट हैंड साइड में, तो आप m square plus n square easily निकाल सकते हैं। आपको मेंशन है बेटा, यहाँ पर क्या मेंशन है कि भाई एम स्क्वायर की जो वैल्यू है, एम की जो वैल्यू हमारी ये है, तो हम काम करते हैं इसकी जगह पे लिखेंगे, एम की जगह पे लिखेंगे ए कोस थीटा प्लस में बी साइन थीटा का होल स्क्वायर। अब प्लस में एन स्क्वायर की जगह पे लिखेंगे बेटा ए साइन थीटा माइनस में बी कोस थीटा इसका होल स्क्वायर। क्लियर कि नहीं? अब एक काम करो, जब आपको पता है बच्चे ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर लग जाएगा ना, पर ये हो जाएगा हमारा a square cos square theta plus में b square sine square theta plus में आ जाएगा टू इंटू में ए इंटू में b sine theta cos theta. Okay, then हमारे पास आ जाएगा ये हो जाएगा a square sine square theta plus में b square cos square theta minus में two a b sine theta cos theta. Okay, it's clear और नॉट? चेक कर लीजिए बेटा यहाँ तक। अगर हम बेटा ध्यान से देखें तो हमने देखा यहाँ पर a square cos square theta और a square sine square theta, इसको एक साथ ले लो बेटा, यहाँ से ए कॉमन निकालेंगे और कोस स्क्वायर थीटा यहाँ पर हमारा आ गया, प्लस में हमारे पास आ गया साइन स्क्वायर थीटा।
सिमिलरली बेटा आपने देखा b square sine square theta और ये हो गया हमारा b square cos square theta. यहाँ से भी काम करो, बी स्क्वायर को बाहर निकाल दो, तो आपके पास क्या मिलेगा, ये हो जाएगा हमारा बी साइन स्क्वायर थीटा था हमारा, साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पर आ गया हमारा, प्लस में ये हो जाएगा हमारा कोस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। क्लियर और नॉट? Very nice. अब देखिए बच्चे यहाँ पर क्या है, two A B sine theta cos theta plus में है और two A B sine theta cos theta क्या है माइनस में, तो इनको हम क्या करेंगे कैंसिल कर देंगे, तो कैंसिल हो गया तो हट गया। अब देखिए यहाँ से बेटा क्या होगा, आपको पता है बेटा cos square theta plus sine square theta तो वन होता है, तो हम करेंगे ए स्क्वायर इंटू में वन हो जाएगा आपका ये, और इंटू वन प्लस में बी स्क्वायर इंटू वन हो जाएगा। तो दिस इम्प्लाइज दैट ये हो जाएगा हमारे पास ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, और यही हमें प्रूव करना था, और जो कि किसके इक्वल बेटा लेफ्ट हैंड साइड के इक्वल है, तो यही हमें तो प्रूव करना था, यही तो प्रूव करना था, हैंस प्रूव्ड। तो यहाँ से हमें कंक्लूजन मिलता है कि भाई A square plus B square जो हमारा है M square plus N square के इक्वल है। चेक कर लीजिए बेटा, अगर कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे बता सकते हैं, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा सारे कॉन्सेप्ट। क्लियर बेटे? तो मिले नेक्स्ट वीडियो में, ओके। कहीं पर बेटा कंफ्यूजन हो ना, कॉम्प्लिकेटेड लगे तो यहाँ पर देख लेना बेटा, सब कुछ मेंशन है, मैंने स्टेप बाय स्टेप बेटा फॉलो करेंगे इसको ना वीडियो को, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ओके। तो बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। चलिए।